नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल different moods में एक बार फिर आपका स्वागत है। दोस्तों, पिछले वीडियो में हमने बात की थी bonds के बारे में और आपको बताया था कि bonds किस तरह से काम करते हैं और FD से किस तरह अलग होते हैं। उस वीडियो के अंदर जिक्र आया था 54 EC bonds यानी कि capital gain bonds का। अब capital gain bonds क्या हैं, ये आज के वीडियो का मेन टॉपिक है। दोस्तों, capital gain bonds असल में bonds की एक कैटेगरी है। जो 54 EC bonds इन्हें हम कह देते हैं, ये इसका कोई नाम नहीं है, पर्टिकुलर कोई bond किसी नाम से नहीं आते हैं कि 54 EC। 54 EC actual में इनकम टैक्स की एक धारा है, एक सेक्शन है इनकम टैक्स का, जिसके अंडर ये bonds आते हैं और जो bonds 54 EC section के अंडर आते हैं उन्हें हम 54 EC bonds का नाम दे देते हैं। असल में ये capital gain bonds होते हैं। ये bonds का मेन टारगेट है कि अगर आपको प्रॉपर्टी की सेल से कोई capital gain हुआ है तो उस पर टैक्स सेविंग के लिए आप इन bonds में इन्वेस्ट कर सकते हैं। आपको ब्याज भी मिलता है इन bonds के अंदर और साथ ही साथ आपका लॉन्ग टर्म capital gain भी सेव हो जाता है। ये bonds किस तरह से काम करते हैं डिटेल में समझते हैं। दोस्तों, ये bond 1/4/2001 को लॉन्च किए गए थे। उस समय किसी भी किस्म के capital gain से जो भी आपको आमदन हुई है वो रकम आप इस bonds के अंदर इन्वेस्ट कर सकते थे। लेकिन ये 1/4/2018 को रूल बदल दिया गया और 1/4/2018 के बाद से सिर्फ और सिर्फ प्रॉपर्टी की सेल परचेज में जो आपको capital gain हुआ उसी रकम को आप इसके अंदर इन्वेस्ट कर सकते हैं। कोई भी और अगर आपको capital gain हुआ है, चाहे वो शेयर से, म्यूचुअल फंड या किसी भी और कैपिटल एसेट की सेल से अगर आपको कोई capital gain हुआ है तो वो रकम आप इसमें इन्वेस्ट नहीं कर पाएंगे। सिर्फ और सिर्फ real estate की सेल परचेज से जो capital gain हुआ है, capital gain भी जो long term capital gain हो, शॉर्ट टर्म capital gain की रकम को आप इसमें इन्वेस्ट नहीं कर सकते। सिर्फ long term capital gain की रकम और जो real estate से जुड़ी हो, real estate के अंदर चाहे वो बिल्डिंग हो या land हो, residential property हो या commercial property हो, उन चीज़ों से कोई फर्क नहीं पड़ता। real estate की किसी भी तरह की long term capital gain की रकम को आप इन bonds के अंदर इन्वेस्ट कर सकते हैं। इन bonds के अंदर इन्वेस्ट होने वाली रकम मैक्सिमम 50 लाख रुपए है। एक पर्सन 50 लाख रुपए से ज्यादा इसके अंदर इन्वेस्ट नहीं कर सकता। जब भी आपने कोई प्रॉपर्टी बेची, आपको long term capital gain हुआ, उसके 6 महीने के अंदर अंदर आपको ये रकम इन bonds के अंदर इन्वेस्ट करनी है अगर आप long term capital gain tax बचाना चाहते हैं। इसमें जो इस समय ब्याज चल रहा है वो 5% है।
यानी कि bonds के अंदर आपने इन्वेस्ट किया, आपको five percent annual pay out interest दिया जाएगा। इसमें कम्युलेटिव का कोई ऑप्शन नहीं है, आपको हर साल आपका पाँच परसेंट इंटरेस्ट पे कर दिया जाएगा, ऑटोमेटिकली आपके वो सेविंग अकाउंट में ट्रांसफर होता है, इसलिए इसमें कम्युलेटिव का कोई सवाल ही नहीं है। पाँच परसेंट इस समय जो करंट रेट इसके ऊपर चल रहा है, पहले पाँच पॉइंट पचहत्तर परसेंट चल रहा था। ये पाँच परसेंट आपका आने वाले पाँच साल के लिए फिक्स रहेगा। जिन लोगों का इन्वेस्टमेंट पाँच पॉइंट पचहत्तर परसेंट पर हुआ है, उनका आने वाले पाँच साल यानी इन्वेस्टमेंट डेट से लेकर पाँच साल तक पाँच पॉइंट पचहत्तर परसेंट फिक्स रहेगा। भविष्य में चाहे वो रेट घटे या बढ़े, उन्हें कोई फर्क नहीं पड़ता। आज पाँच परसेंट है, आने वाले पाँच साल के लिए आपका पाँच परसेंट फिक्स रहेगा। दोस्तों 54 EC category के अंडर आने वाले सभी तरह के bonds गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा बैक्ड अप हैं, इसलिए 100% सेफ bonds हैं। चाहे आप चार अलग-अलग इसकी जो ऑर्गेनाइजेशन है आप वहां इसमें इन्वेस्ट करते हैं, वो वीडियो में हम आपको अभी आगे बताएंगे कि आप कहां और कैसे इन्वेस्ट करेंगे। लेकिन ये 100% सेफ bonds हैं, इसमें आपको गारंटीड रिटर्न्स मिलते हैं, साथ ही साथ long term capital gain tax वो बहुत ह्यूज अमाउंट के अंदर आपका सेव हो जाता है। दोस्तों इन bonds के अंदर इन्वेस्ट करने के लिए कोई एज लिमिट नहीं है, हर एज ग्रुप का पर्सन इसमें इन्वेस्ट कर सकता है, सभी इंडियंस इन्वेस्ट कर सकते हैं, यहां तक कि एनआरआई भी टैक्स सेविंग पर्पज से इसके अंदर इन्वेस्ट कर सकते हैं। मैक्सिमम 50 लाख रुपए हैं और वो 6 महीने के अंदर अंदर आपको इन्वेस्ट करने हैं। लेकिन जो मेन बात ध्यान रखने वाली है कि जिन लोगों ने प्रॉपर्टी की सेल परचेज में long term capital gain किया है, सिर्फ वो लोग इन्वेस्ट कर सकते हैं। आप यही कोई और प्रॉफिट या आपके बैंक में पैसा पड़ा है वो इसमें उठाकर इन्वेस्ट नहीं कर पाएंगे। जब आपने प्रॉपर्टी कोई बेची, long term capital gain हुआ, सिर्फ और सिर्फ वो रकम ही इन bonds के अंदर इन्वेस्ट हो सकती है। जैसा कि हमने बताया कि 50 लाख रुपए मैक्सिमम अमाउंट है इसके अंदर इन्वेस्ट करने की, यानी कि एक प्रॉपर्टी डील हुई आपकी, उसके 6 महीने के अंदर आपको 50 लाख रुपए मैक्सिमम डिपॉजिट कर सकते हैं। अगर मान लीजिए आपने दिसंबर के अंदर कोई प्रॉपर्टी सेल की है, दिसंबर 2020 के अंदर कोई प्रॉपर्टी अगर आप सेल करते हैं तो आपके पास 6 महीने का वक्त है, लेकिन आप इसको स्प्लिट नहीं कर पाएंगे दो फाइनेंशियल ईयर्स के अंदर। कहने का भाव यह है कि आप 31 मार्च तक 50 लाख रुपए और उसके बाद 31 मार्च के बाद फिर से सोचें कि 50 लाख रुपए डिपॉजिट कर देंगे। अगर आपको प्रॉफिट 1 करोड़ रुपए का होता है, उस दिसंबर की डील में आपको प्रॉफिट 1 करोड़ रुपए का हुआ, 50-50 लाख रुपए आप अलग-अलग फाइनेंशियल ईयर में स्प्लिट करके डिपॉजिट नहीं कर पाएंगे। मैक्सिमम आप 50 लाख रुपए एक ही बार डिपॉजिट कर सकते हैं। एक फाइनेंशियल ईयर के अंदर तो आप उसको स्प्लिट कर सकते हैं, यानी कि आपने एक बार 20 लाख रुपए जमा किया, फिर 6 महीने पूरे होने से पहले पहले एक बार 20 लाख रुपए जमा कर दिया, वो हो सकता है। लेकिन मैक्सिमम लिमिट आपका 50 लाख ही रहेगा, आप उसको अलग-अलग फाइनेंशियल ईयर्स के अंदर स्प्लिट नहीं कर सकते। मिनिमम अमाउंट ऑफ इन्वेस्टमेंट इसका 10,000 है, किसी-किसी जगह 20,000 मिनिमम अमाउंट ऑफ इन्वेस्टमेंट है, जो कि मल्टीपल्स ऑफ 10,000 रहता है। आप 10,000 के मल्टीपल्स में इसके अंदर इन्वेस्ट कर सकते हैं। दोस्तों जब भी आप एन के अंदर इन्वेस्ट करेंगे वो मिनिमम अमाउंट दस हज़ार है और जब R E C, P F C, I R F C के अंदर इन्वेस्ट करेंगे तो बीस हज़ार रुपये मिनिमम अमाउंट है। दोस्तों यहाँ ये भी बता दें कि एक चार दो हज़ार अठारह से पहले ये जो पाँच साल का इन्वेस्टमेंट टाइम है इसका, ये पहले तीन साल हुआ करता था। जिन लोगों ने एक चार दो हज़ार अठारह से पहले इन्वेस्ट किया है उनके लिए तीन साल का ही टाइम है, लेकिन अब एक चार दो हज़ार अठारह के बाद जो लोग इन्वेस्ट कर रहे हैं उनके लिए ये bonds पाँच साल का इन्वेस्टमेंट टाइम के साथ आते हैं। जैसा कि हमने बताया कि bonds के पे आउट सिस्टम चलता है इंटरेस्ट का, कम्युलेटिव मोड नहीं है, साल में एक बार आपको पेमेंट कर दी जाती है। इसमें चार अलग-अलग जगह पर आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। वो चार अलग-अलग जगह कौन सी हैं और किस-किस डेट पर आपको इंटरेस्ट दिया जाएगा। इंटरेस्ट रेट चारों जगह पर आपको सेम मिलेगा, लेकिन इंटरेस्ट जो पे आउट की डेट है वो चारों की अलग-अलग है, वो आगे बदल भी सकती है। लेकिन कहां-कहां आप इन्वेस्ट कर सकते हैं पहले आप ये जरूर देखिए। National highway authority of India यानी कि N H A I, R E C rural electrification corporation में, P F C power finance corporation और I R F C Indian railway finance corporation, ये चार जगह हैं जहां आपको ये bonds मिल जाएंगे और ये आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। अब कौन से bonds, इन चारों में से कौन से bonds आपको कौन-कौन से बैंक में मिलते हैं, ये इस समय आपकी स्क्रीन पर भी आ रहा है। National highway authority of India, ये bonds आपको Union Bank of India, H D F C, Axis bank, Canara bank, I C I C I bank और I D B I bank में मिल जाएंगे। और रूरल इलेक्ट्रिफिकेशन कॉरपोरेशन के bonds आपको Union Bank of India, H D F C, Axis bank, Canara bank, I C I C I bank, I D B I bank और इंडसइंड बैंक में मिल जाएंगे। पीएफसी के bond H D F C, Canara, ICICI, IndusInd, Yes bank और कोटक महिंद्रा बैंक में मिल जाएंगे। और आईआरएफसी के bond HDFC, Axis bank, Canara bank, ICICI bank, IDBI bank और स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में आपको मिल जाएंगे। ये सभी bonds आप ऑनलाइन भी ले सकते हैं, फिजिकल पेपर फॉर्म में ले सकते हैं, डीमैट फॉर्म में आपके बीएलए अकाउंट में आ जाएंगे, वो आपकी ऑप्शन है। और अब जिसका हमने जिक्र किया कि पे आउट डेट्स, एनएचएआई के bonds की पे आउट डेट है फर्स्ट अप्रैल, आरईसी की है थर्टीएथ जून, पीएफसी की है थर्टी फर्स्ट जुलाई और आईआरएफसी की है फिफ्टींथ अक्टूबर। यानी इन इन तारीखों पर आपके सेविंग अकाउंट के अंदर साल भर का ब्याज आपको दे दिया जाएगा। कुछ रेस्ट्रिक्शंस भी हैं bond के अंदर, जैसे कि कोई प्री मैच्योर इसमें अलाउड नहीं है। किसी भी कंडीशन में, कोई सर्टेन इमरजेंसी मेडिकल कंडीशंस हो या कुछ भी हो, प्री मैच्योर इन bonds का अलाउड नहीं होता। ये bonds ट्रांसफरेबल नहीं होते। अगर इन्वेस्टर की डेथ हो जाती है तो नॉमिनी या लीगल हेयर जो भी उस bond का हकदार है उसके नाम पर वो bond ट्रांसफर हो सकते हैं, लेकिन उस नॉमिनी को या लीगल हेयर को भी उस bond का टेन्योर यानी कि पाँच साल पूरे होने तक वो bond रखने होंगे, उसके बाद ही उसकी पेमेंट उसको मिल पाएगी।
इन bonds की सेकेंडरी मार्केट यानी कि शेयर मार्केट के अंदर कोई किसी किस्म की ट्रेडिंग नहीं हो सकती है, कोई इन bonds के अगेंस्ट आपको लोन नहीं मिल सकता, कोई कोलेटरल सिक्योरिटी की तरह से आप इसको नहीं रख सकते कहीं पर भी। सिंपली आपको इसको रखना है घर पर, पाँच परसेंट आपको इंटरेस्ट मिल रहा है वो लेना है, पाँच साल बाद आपको आपका जो प्रिंसिपल अमाउंट है, जो इन्वेस्टमेंट अमाउंट है, वो वापस मिल जाता है। बात करें अगर इनकम टैक्स की तो 80C के अंदर इसकी इन्वेस्टमेंट एलिजिबल नहीं होती। जैसे कि पीपीएफ की, सीनियर सिटीजन सेविंग स्कीम की जो डेढ़ लाख रुपए तक की लिमिट है, 80C के अंडर हमें इनकम टैक्स में रियायत दिलवाती है। इसके अंदर 80C की क्लॉज नहीं लागू होती है, कोई टीडीएस नहीं काटा जाता, इसके इंटरेस्ट अमाउंट के ऊपर कोई टीडीएस नहीं कटेगा। आप चारों ऑर्गेनाइजेशन में से कहीं पर भी इन्वेस्ट करें, टीडीएस का कोई क्लॉज नहीं है। लेकिन जो पाँच परसेंट ब्याज आपको मिलता है वो टैक्सेबल है, वो आपकी रेगुलर इनकम जो टोटल इनकम है उसके अंदर ऐड कर दिया जाएगा। आपको इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज के अंदर उसको दिखाना है और जिस भी टैक्स ब्रैकेट के अंदर आप आते हैं उस टैक्स ब्रैकेट की परसेंटेज के हिसाब से रेगुलरली आपको उसके ऊपर टैक्स देना होगा। दोस्तों ये थी 54EC category की bonds. फिर भी अगर आपके कुछ सवाल हैं तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर जरूर पूछिए। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। देखते रहें different moods. Thank you.